सो भाई बड़े लोग ना Canada को गाली देते हैं भी Canada अच्छा नहीं है, पर डिपेंड करता है यार बंदे तो बंदे पर, है ना। अब देखो मैं नहीं कभी भी बोलता भी Canada बुरा है, मैं तो बोलता हूँ अभी India Canada जैसा कभी नहीं बन सकता, आने वाले सौ साल भी लगा लो। अब मैं ड्राइव करता हूँ, मैंने गाड़ी ले ली है ना, अभी भी मैं कार में बैठ के ब्लॉग बना रहा हूँ। चलो पहले भी मेरे को अच्छा लगता था Canada, पर जब मैं मैं गाड़ी लेके निकलता हूँ सड़कों पर तो मेरे को कोई भी दिक्कत नहीं आती है ना। जिधर भी मेरे को जाना होता है मैं बड़े आराम से चला जाता हूँ, कोई ट्रैफिक का इशू नहीं, कोई कुछ नहीं। India में अगर यही चीज़ करनी हो तो बहुत मुश्किल है। आपको पता ही है सभी लोग rickshaw, cycle, scooter, bike, car, tractor, truck और अपने पेडेस्ट्रियन पैदल चलने वाले सभी लोग एक ही सड़क पे चलते हैं और वहाँ पे सड़क क्रॉस करने का भी कोई साधन नहीं है कि कुछ नहीं पता चलता भी कब कौन सड़क क्रॉस कर जाए, है ना। तो वहाँ पे सड़क क्रॉस करने के लिए भी डर लगता है, बहुत सारे लोगों का एक्सीडेंट होता है इसी वजह से, क्योंकि अचानक सड़क क्रॉस करते बीच में आ जाते हैं। कभी कोई कुत्ता सामने आ गया, कभी कोई गाय भैंस, जैसे हम इंस्टाग्राम पे रील्स देखते हैं ना, भी बाइक आ रहा होता है और सा, सा, साथ में सांड होता है, गाय भैंस कोई भी ऐसा जानवर, तो वो बाइक वाले को मार के गिरा देता है। ऐसा भी इधर कोई चक्कर नहीं है, कोई जानवर मैंने आज तक यहाँ पे आवारा नहीं देखा। मेरे को आए को ढाई साल हो गए Canada में, एक भी आवारा जानवर नहीं देखा मैंने भाई, एक भी आप लगा लो। जो भी मैंने कुत्ते बिल्ले देखे हैं ना, सभी लोगों ने पाल रखे हैं, ऐसे कोई सड़कों पे नहीं घूम रहा। और जो दूध वगैरह भी आता है वो भी सारा पैक ही आता है, पीछे बाहर शहर से बाहर बनी हुई है डायरी जहाँ पे गाय भैंस का दूध निकालते हैं, ठीक है। गोबर का कोई इशू नहीं, कोई स्मेल नहीं। अभी बारिश का सीज़न हो रहा है, डेली बारिश पड़ रही है। अब यही बारिश अगर India में पड़ती तो घर के बाहर आपने देखा होगा डड्डू, फ्रॉग, फिर आपको लाइट पर हिंदी में पता नहीं क्या बोलते हैं, ਭਵੱਕੜ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਲਾਈਟਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਫਿਰ ਹਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅਰਥਵੋਰਮ, ਕਿੰਨੇ ਗੰਦੇ ਗੰਦੇ ਜਾਨਵਰ ਨਿਕਲਦੇ ਆ। ਫਿਰ ਹੋਰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਦੋ ਮਹੀਨਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਡੇਂਗੂ ਮਲੇਰੀਆ ਫੈਲ ਜਾਣਾ, ਉੱਥੇ ਮੱਛਰ ਕਿੰਨਾ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਸਫਾਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਨਾ, ਗੰਦਗੀ ਬਹੁਤ ਮਚਾਈ ਹੁੰਦੀ ਆ ਲੋਕਾਂ ਨੇ। ਤੇ ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਜੇ ਮੈਂ ਮੰਨ ਲਓ ਮੇਰੀ ਗੱਡੀ 'ਚ ਨਾ ਪਿੱਛੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਗਾਰਬੇਜ ਪਿਆ ਤਾਂ ਪੈਕਟ ਪੂਕਟ ਜਿਹੇ ਪਏ ਆ। सो मैं पंजाबी शुरू हो गया दोबारा। तो मेरी गाड़ी में थोड़ा सा गार्बेज पड़ा है, अब मैं जाते जाते ना इसको ऐसे बाहर फेंक नहीं सकता। फेंकने को मैं फेंक दूँ कोई कुछ नहीं बोलेगा ना, आ, जब तक कोई देख नहीं लेता। अगर कोई देख लेगा तो गाली देगा अंदर ही अंदर, मेरे को क्या बोलेगा आके, अगर कोई पुलिस वाला ना हुआ। पर फिर भी यहाँ पे एक मेंटालिटी बन चुकी है बाकियों को देख देख के, वो बोलते हैं ना भी जैसी संगत हो वैसा ही इंसान बन जाता है। अब मैंने देखा भी कोई मेरे आसपास सौ बंदे हैं तो कोई भी ऐसे कोई चीज़ नहीं फेंक रहा है तो मैं भी नहीं फेंकूंगा। अब यही अगर मैं India में जा रहा हूँ, मेरे सामने गाड़ी जा रही है और वो केले का छिलका ऐसे ही फेंक रहे हैं, उनको देख के मेरे में भी कॉन्फिडेंस आ जाएगा भी उसने भी तो फेंका है, फिर मैं भी गंद मचाना शुरू कर दूंगा, है ना। तो यहाँ पे साफ़ सफाई का भी कोई इशू नहीं है, बिल्कुल साफ़ सड़कें हैं और यहाँ पे आप लगा लो चार पाँच महीने हरा भरा रहता है। अभी ग्रास बिल्कुल हरी हो चुकी है। मोस्टली बहुत कम इलाके होंगे जहाँ पे घास को नहीं काटा जाएगा, नहीं तो हर गली मोहल्ले में ड्यूटी लगा रखी है। बाकी लोग अपने घरों के बाहर खुद ग्रास काट देते हैं, तो ग्रास भी बिल्कुल एकदम फ्लैट रहेगी। वहाँ पे जो खाली अपने प्लॉट होते हैं वहाँ पे भंग और भी गन, कितना कितना कुछ उग जाता है, पेड़ पौधे, अनवांटेड प्लांट्स है ना, उनको कोई नहीं काटता, उनकी कोई देख रेख नहीं करता, तो ऐसा भी कोई चक्कर नहीं है। चाहे जहाँ पे जो खाली जगह भी है ना, जो खाली फ्लैट हिल्स हैं, वो पहाड़ी वगैरह, वो सब भी एकदम ग्रास बिल्कुल बैलेंस करके रखी हुई है। मतलब बहुत अच्छा लगता है देखने को, पूरा सजा के रखा है। और जब हम घरों में भी जाते हैं तो जब घर वाली गली में से निकलो, बीच में पेड़ ही पेड़ लगाए हुए हैं, थोड़े अब फूल भी निकलने लग पड़े हैं येलो येलो, तो टू गुड है यार। तो मैं Canada को नहीं बुरा बोल सकता, ये India से बहुत आगे है। बाहर की जितनी भी कंट्री हैं, जो भी लोग ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूरोप में बैठे हैं, ये सारी कंट्रीज़ बहुत ज़्यादा आगे हैं India से इन सब मामलों में, और आगे ही रहेंगी। India चाहकर भी इन, इनके जैसा नहीं बन सकता। ठीक है, कई लोग बोलेंगे भी आने वाले पाँच साल में हो जाएगा, छः साल में, कुछ नहीं होगा भाई, बहुत ज़्यादा डिफरेंस है ज़मीन आसमान का। आप ये देखो भी Canada वालों ने ना इतना दिमाग लगाया है भी, यहाँ पे जो रेजिडेंशियल एरिया होता है, जहाँ पे लोगों के घर बार होते हैं ना, वहाँ पे ही मोस्टली सारे स्कूल हैं। जैसे अपने स्कूल India में कहाँ पे होते हैं, हाईवे पे होते हैं, मेन सड़क पे, जो जहाँ पे ट्रैफिक कितना ज़्यादा होता है। पर यहाँ पे जितने भी स्कूल है ना, सारे घरों के बीच में ही है, तो बच्चे घर से निकल के सामने उनका स्कूल होता है, सामने पढ़ने चले जाते हैं। और जो स्कूल वाला एरिया होता है वो 500 मीटर का या 800 मीटर लगा लो, वहाँ पे स्पीड होती है थर्टी की, मतलब आप तीस से ज़्यादा वहाँ पे स्पीड नहीं कर सकते। अगर आपने तीस से ज़्यादा स्पीड करी और आपको किसी पुलिस वाले ने देख लिया तो आपको बहुत ही महंगी टिकट मिलने वाली है। इस रूल से ये लोग बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं। तीस की स्पीड क्यों है? क्योंकि बच्चे मान लो स्कूल में पढ़ रहे हैं तो आसपास घूम रहे होंगे, कोई गलती से सड़क पे आ गया, कोई गाड़ी तेज़ हुई तो एक्सीडेंट होगा, बच्चे को चोट लगेगी। तो बच्चों को प्रोटेक्ट करने के लिए वहाँ पे स्पीड इन्होंने तीस की कर रखी है। उसके बाद प्ले ग्राउंड जोन, जहाँ पे कोई ग्राउंड आ गई, कोई पार्क आ गई, जहाँ पे बच्चे खेल रहे हैं, है ना, जैसे अपने ग्राउंड होती है, कोई फुटबॉल, बैडमिंटन या कोई भी झूले ले रहा है, वहाँ पे भी स्पीड थर्टी की होती है, उसको बोलते हैं प्ले ग्राउंड जोन। तो ऐसी छोटी छोटी चीज़ों पर भी इन्होंने ध्यान दिया है अभी किसी को चोट ना लग जाए, ठीक है। एंड जब हम बैंफ की तरफ जाते हैं, पहाड़ों की तरफ घूमने कहीं भी जाते हैं ना, तो साथ में रोड के इन्होंने प्रॉपर बैरिकेटिंग करी हुई है, जालियाँ लगाई हुई हैं, ताकि जो ऊपर जंगल में डियर हैं या कोई और जानवर हैं वो सड़क पे बीच में ना आ सकें। तो जिधर मर्जी चले जाओ, प्रॉपर इन्होंने जाली लगा के सारा बंद कर रखा है। तो मतलब हर चीज़ बिल्कुल पूरे सिस्टम से करी हुई है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती। जे कोई प्रोजेक्ट शुरू करने से पहले ना उस पर रिसर्च करते हैं उसके बारे में पूरा अच्छे से सोचते हैं भी ऐसा करके ऐसा ना हो जाए, वैसा ना हो जाए, फिर उसके बाद चीज़ें बनती हैं। तभी इनके बनाए हुए प्रोजेक्ट बहुत ज़्यादा सालों तक चलते हैं। यहाँ पे घर भी सौ सौ साल पुराने घर भी हैं जो आज तक बिल्कुल ठीक हैं। तो Canada में प्रॉपर सिस्टम से चलता है सारा काम, India में ऐसा नहीं होता। India में ऐसे ही चल जान दे, कोई चक्कर नहीं। तो ये सारी बातें India में होती हैं, Canada में नहीं होती। और आपको मैं बात बताऊं, जैसे अब India में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, forty seven forty eight degree temperature हो रखा है ना, तो इतनी गर्मी में बाहर सर्वाइव करना बहुत मुश्किल है। मैं भी वहाँ से ही आया हूँ, मेरे को पता है कितनी गर्मी होती है। दोपहर के पाँच छः बजे तक, शाम तक बंदा बाहर नहीं निकल सकता, बहुत ज़्यादा धूप लगती है। तो ऐसा भी यहाँ पे कोई सीन नहीं है। हाँ, यहाँ पे ठंड ज़रूर पड़ती है विंटर के टाइम, ठीक है, सो पाँच छः महीने में बहुत ज़्यादा ठंड भी रहती है, पर उसका इलाज है अभी आपको हीट मिल जाती है, पर फिर भी ठंड बहुत ज़्यादा होती है। तो Canada में भी ये ख़राबी है ठंड को लेके। बाकी कुछ कुछ जगह है जहाँ पे इतनी ठंड नहीं होती, जैसे मैं कैलगरी में रहता हूँ तो यहाँ पे थोड़ी सी ठंड ज़्यादा होती है। यही आप अगर सरी वगैरह में, ब्रैम्पटन वगैरह में चले जाओ तो आपको थोड़ी सी ठंड कम देखने को मिलेगी। India में बहुत ज़्यादा धूप पड़ रही है। अब India में गर्मियों में क्या होता है, अभी आ, थोड़ी सी भी आंधी आती है या कोई तूफ़ान आता है तो पंद्रह बीस मिनट में लाइट चली जाती है। अब रात को मान लो वहाँ पे डेली चार पाँच घंटे लाइट गायब रहती है, तो चार पाँच घंटे इतनी गर्मी में आपका इन्वर्टर जनरेटर जो भी आपने रखा है वो भी डेड हो जाता है। फिर गर्मी में सोना कितना मुश्किल है। लोग वहाँ पर जब उनका इन्वर्टर वगैरह डेड हो जाए तो छत पे चले जाते हैं सोने के लिए, तो छत पे मच्छर होता है रात को, मच्छर आपको कान में पी पी काट के आपको लाल कर देता है। तो ये सारी प्रॉब्लम भी Canada में नहीं आती। मेरे को बाकी जगह का नहीं पता, पर कैलगरी में मेरे को तीन साल होने वाले हैं। तीन साल में मैंने आज तक एक बार भी लाइट जाती नहीं देखी, क्योंकि यहाँ पे जो तारें हैं सारी वायर अंडरग्राउंड है, यहाँ पे खंबे वगैरह नहीं है। India में जैसे खंबे लगे होते हैं मार्केट में, तारें ऐसे लटक रही होती हैं, है ना, कितना गंदा लगता है वो। तो ये ये सिस्टम बहुत अच्छा है, अभी सारी वायर जो अंडरग्राउंड है, जिसकी वजह से जब तूफान आता भी है, यहाँ पे India से पाँच गुना ज़्यादा तेज़ हवा चलती है। आप कभी वीडियोस चेक करना इंटरनेट पे, जो ट्रक जाते होते हैं ना, पीछे ट्रेलर होता है लंबा सा खाली ट्रेलर, जब वो खाली होता है तो इतनी हवा चलती है वो ट्रेलर के टायर भी हवा में उठ जाते हैं। तो आप अंदाज़ा लगा लो कितनी ज़्यादा हवा चलती है Canada में, पर फिर भी लाइट नहीं जाती क्योंकि वायर जो नीचे हैं। India में क्या है, वायर सारी ऐसे लटक रही हैं। अब फेबररी के मंथ में लगा लो, जब बसंत पंचमी होती है, पतंग का सीज़न होता है, कितनी लोग ऐसे पतंग उड़ाते हैं, डोरे ऐसे आ, हवा में लटक रही होती हैं, जिसकी वजह से लोगों के गले कटते हैं, है ना। तो ऐसा भी कोई चक्कर नहीं है यहाँ पे। अब अगर मैं जा रहा हूँ सीधा तो मेरे को इधर उधर देखने की कोई ज़रूरत नहीं है भी मेरे को कोई आके मार जाएगा। India में मेरे को अपनी गर्दन चारों तरफ घुमानी पड़ेगी भी कहीं से भी कोई भी आ सकता है, ठीक है। तो आप फ्रीली ड्राइव नहीं कर सकते। सो ऐसे छोटे छोटे बहुत सारे डिफरेंस है Canada और India में। हाँ, Canada की कुछ बुराइयां भी हैं, India की बुराइयां भी हैं, दोनों की अच्छी चीज़ें भी हैं। तो कॉइन के दो हिस्से होते हैं, हेड एंड टेल। तो यही हिसाब है, अच्छा भी है बुरा भी है। कुछ लोगों के लिए जिनकी जिनका बढ़िया यहाँ पे ठीक है, सिक्का चला हुआ है, उनके लिए तो बहुत अच्छा है, जिनके बिजनेस खुले हुए हैं, जिनके मोटे पैसे बन रहे हैं, जिनका स्ट्रगल वाला पीरियड चल रहा है, जिनको पैसे अच्छे नहीं बन रहे, जिनको बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करना पड़ रहा है, उनके लिए बुरा है। तो हर बंदे की डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन है, Canada India जहाँ मर्जी चले जाओ। तो पर आपको मैंने ये थोड़े थोड़े डिफरेंस बताए जो Canada में है और India में नहीं है, जो चीज़ें और कभी हो भी नहीं सकती, ठीक है। सो ऐसे ही मत बातें सुना करो भी Canada बुरा है, ऐसी कोई बात नहीं, भी बहुत अच्छा है। कुछ चीज़ें बुरी भी हैं पर नाइन्टी परसेंट अच्छा है, दस परसेंट बुरा है, ठीक है जी। सो आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। बाकी ऐसे ही प्यार करते रहो चैनल को। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, love you all.